नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम हृदय से जरा इन आंखों में देखते हुए ओम शम शनिश्चराय नमः। संपूर्ण राष्ट्र को होली महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। संपूर्ण राष्ट्रवासियों को इस पावन पर्व की हृदय से हार्दिक शुभकामना। भगवान SHANI भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, प्रभु की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। होली, इस बार होली 28 मार्च 2021 को मनाई जाएगी। होली का दहन 28 मार्च 2021 और 29 मार्च 2021 सोमवार को रंग वाली होली है। होली जैसा उपनिषद चर्चा करते हैं, दंत कथाएं हैं, विद्वानों के मत से सुना कि भक्त प्रहलाद को हिरण्यकश्यप की बहन होली का गोद में लेके बैठी, वो जल गई और प्रहलाद बच गए। इसी खुशी में पूरे संसार में होली मनाई जाती है। और ऐसा भी है कि इसी दिन कामदेव को जीवन मिला था। चराचर जगत में इस खुशी में होली मनाई गई, ऐसे भी चर्चा है। 28 मार्च को होली है और होली से ठीक 8 दिन पहले होलाष्टक लग जाते हैं। तो इस बार होलाष्टक 21 तारीख से प्रारंभ हो जाएंगे। और होलाष्टक में शुभ कार्य करना, जमीन खरीदना, मांगलिक कार्य शुरू करना, शुभ कार्य वर्जित माने गए हैं। तो 21 तारीख से होलाष्टक प्रारंभ हो जाएंगे और 28 मार्च तक होलाष्टक रहेंगे। 28 मार्च को होलिका दहन का मुहूर्त है, 29 मार्च को रंगों की होली है, यानी सोमवार को। होली अद्भुत है। भारतीय वैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार देखा जाए तो ये ऋतु का संधिकाल है और इस समय जिस तरह की नक्षत्र गणना है उस हिसाब से मैं बात करूं तो बहुत से विद्वानों का मत है कि 499 साल के बाद इस बार की होली अद्भुत ग्रह योगा योग में। ऐसे इस तरह की गणनाएं 1521 में थी, ठीक इसी तरह।
इस बार होली है। 1521 के बाद 2021 में इस प्रकार की होली, यानी 499 वर्षों के बाद अद्भुत ग्रह योगा योग में होली है। जो विधि मैं बताने जा रहा हूं और जो उपाय मैंने बता जा, जा रहा हूं, इस उपायों से यदि आप होलिका दहन के दिन आप पूजा कर लेते और ये उपाय कर लेते हैं तो जीवन की संपूर्ण दर्द, परेशानी और समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। 28 मार्च को होलिका दहन का जो शुभ मुहूर्त है वो शाम छह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट तक है। रात्रि आठ बजकर छप्पन मिनट, लगभग दो घंटा बीस मिनट का समय है होलिका दहन का। होलिका दहन के शुभ मुहूर्त का निर्धारण भारतीय ज्योतिष शास्त्र द्वारा किया जाता है। होलिका दहन के समय हम किस दिशा में खड़े होकर कौन सी समिधा होलिका दहन के समय अग्नि में अर्पित करें, यदि इस बात की जानकारी आपको मिल जाए तो चाहे वो कारोबार हो, चाहे परिवार हो, चाहे धन हो, चाहे नौकरी हो, चाहे घर का सुख हो, चाहे संतान हो, चाहे रोग हो, चाहे ऋण हो, चाहे कानूनी मसले हो, चाहे साझेदारी हो, चाहे दुर्घटनाएं हो, चाहे व्यापार हो, इन संपूर्ण जो परेशानियां हैं, इन संपूर्ण परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। अद्भुत है ये होली। 499 साल के बाद अद्भुत ग्रह योग है, क्योंकि 28 मार्च को होलिका दहन के समय अमृत सिद्धि योग भी है और सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। और इस समय वृषभ राशि में राहु और मंगल है और वृश्चिक राशि में केतु है। मकर राशि में, स्व राशि में शनिदेव और बृहस्पति हैं। मीन राशि में सूर्य है, बुध है, शुक्र है। तो जो ग्रह योगा योग है, इस ग्रह योगायोग में मैं आज आपको ये बताऊंगा कि 12 के 12 राशियों के लोग किस दिशा में, किस समिधा और किस पुष्प से और किस मिठाई से पूजा करें कि जीवन खुशियों से भरा हो जाए। और जो मैं विश्लेषण दे रहा हूं ये अथर्ववेद के आधार पर है। विद्वानों ने चर्चा करी, वो चर्चा मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो विधि मैं बता रहा हूं, इस विधि से यदि आप पूजा करते हैं तो जीवन में सुख शांति अवश्य आएगी। होलिका दहन के बारे में हमारी उपनिषदों में बहुत चर्चा है और अथर्ववेद में नक्षत्रों नक्षत्रों के वर्णन के साथ ही प्रार्थना भी की गई है कि पूर्वा और उत्तर फाल्गुनी दोनों नक्षत्र मेरे लिए सुखकारी हो। ध्यान देना होगा, ज्योतिष शास्त्र अनंत तक जुड़े विभिन्न पहलुओं की जानकारी देता है मित्रों। और इसी शास्त्र के मौलिक नियमों को ध्यान में रखते हुए हम धन धान्य की वृद्धि, परिवार के कल्याण के लिए अपनी राशि के अनुसार होलिका दहन के समय वहां उपस्थित रहकर हमारे खड़े होने का स्थान हम चुन लें और उस उसके पश्चात होलिका की तीन परिक्रमा कर हम मिठाई का वितरण करें, पूजन के पूजन करें तो हमारा जीवन खुशियों से भरा रहेगा। और यदि हम सब परिवार होलिका दहन के समय शामिल होते हैं तो मुखिया की राशि को मान्यता दी जाएगी। तो इस पावन पर्व पर चार सौ निन्यानवे के साल के बाद जिन ग्रह योगायोगों में होली है, बारह के बारह राशि के लोग किस दिशा में खड़े रहें और किस पुष्प के साथ और किस समिधा से होलिका दहन के समय पूजन करें कि उनके जीवन के सारे कष्ट मिट जाए। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों, पहले तो आपको यह ध्यान में रखना पड़ेगा कि होलिका दहन के जो समय है वो शाम छह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट तक है। और मेष राशि वाले लोग होलिका दहन के समय खैर या नीम की समिधा और लाल पुष्प और अक्षत ले ले। अपने हाथ में नीम की लकड़ी या खैर की लकड़ी, लाल पुष्प, थोड़े से अक्षत ले ले और पहले तीन परिक्रमा होली की करे और ईस्ट दिशा में या दक्षिण पूर्व दिशा में, साउथ ईस्ट में खड़े होकर जब होलिका दहन हो रहा हो तो ये सामग्री होलिका दहन की अग्नि को मैं समर्पित करके तत्पश्चात गाजर का हलवा लोगों को प्रसाद के रूप में बांटें तो पूरा साल इनके लिए खुशियों से बीतेगा। ये अद्भुत है, आप करके देख लीजिएगा। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों, होलिका दहन के समय गूलर की समिधा, गूलर की लकड़ी, मोगरे के पुष्प और हाथ में अक्षत ले लीजिए और सर्वप्रथम तीन परिक्रमा, जब होली प्रज्वलित हो जाती है तो उसकी तीन परिक्रमा करिए और आप साउथ ईस्ट में खड़े होकर, दक्षिण पूर्व में खड़े होकर ये सामग्री होलिका की अग्नि में समर्पित कर दीजिए। होलिका दहन के बाद दूध और मावे से बनी मिठाइयों को बांटना वृषभ राशि वालों के लिए बड़ा शुभ रहेगा। ये अद्भुत है, आप करके देख लीजिएगा। नमन और बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, कैरियर, कारोबार, नौकरी, परिवार, जीवन में कोई भी परेशानी है तो 28 मार्च को होलिका दहन के समय अप्पा मार्ग, चिरचिटा, ओंगा, इसकी लकड़ी हाथ में लीजिए। विभिन्न प्रकार के पुष्प, अलग-अलग फूल, फूल रंगों के फूल हाथ में ले लीजिए, थोड़ा सा अक्षत ले लीजिए और होलिका की तीन परिक्रमा करिए और पश्चिम या दक्षिण पश्चिम दिशा में खड़े होकर ये पूजन सामग्री होलिका दहन के समय अग्नि को समर्पित कर दीजिए। और होलिका दहन के बाद मूंग दाल का हलवा लोगों में बांटना मिथुन राशि वालों के लिए बड़ा कल्याणकारी रहेगा। नमन और बात करते हैं कर्क राशि की।
कर्क राशि वालों, 28 मार्च को शाम छह बजकर सैंतीस मिनट के समय जब होलिका का दहन हो रहा हो तो अपने हाथ में प्लास की लकड़ी, ये सारी समिधाएं पूजा सामग्री के वहां मिल जाए, जहां से आप पूजा का सामान लेते हैं वहां मिल जाएगा। प्लास की लकड़ी, श्वेत पुष्प और अक्षत हाथ में लेकर होलिका दहन के समय होली की तीन परिक्रमा करिए और उत्तर दिशा या उत्तर पश्चिम दिशा में खड़े होकर ये समस्त सामग्री अपने ऊपर से सात बार उतार कर होलिका की अग्नि में समर्पित कर दीजिए। होलिका दहन के बाद चावल से निर्मित मिष्टान लोगों में बांटिएगा, सारे कष्ट आपके मिटेंगे। नमूना और बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों, 28 मार्च को होलिका दहन का समय है और मुहूर्त है शाम को छह बजकर सैंतीस मिनट लेकर रात्रि आठ बजकर छप्पन मिनट। होलिका दहन के समय आग या खेजड़ी या समी की लकड़ी, लकड़ी का मतलब समिधा जिसे बोलते हैं, और गुलाब के पुष्प और थोड़े से चावल अपने हाथ में ले लीजिए और तत्पश्चात होलिका दहन के समय जो आपने होलिका दहन की अग्नि प्रज्वलित है उसकी तीन परिक्रमा करिए और साउथ ईस्ट में खड़े हो जाइए और ये सारी सामग्री होलिका की अग्नि में समर्पित कर दीजिए। होलिका दहन के बाद केसर युक्त मिष्टान आप लोगों में बांटिएगा, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, अद्भुत पर्व है। 499 साल के बाद अमृत सिद्ध योग, सर्वार्थ सिद्ध योग और जिस तरह के ग्रह योगायोग है, ये होली आपके लिए बड़ी महत्वपूर्ण है। कन्या राशि वाले लोग अप्पा मार्ग यानी ओंगा चिरचटा की लकड़ी अपने हाथ में ले ले, पीले पुष्प अपने हाथ में ले ले और थोड़े से अक्षत लेकर होलिका दहन के समय अग्नि की तीन परिक्रमा करें और साउथ दिशा में खड़े होकर ये समस्त सामग्री होलिका दहन की अग्नि में समर्पित कर दें। और होलिका दहन के बाद मूंग से बने पिस्ता युक्त मिष्टान लोगों में बांटना इनके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही कल्याणकारी रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, होली के दिन शाम छह बजकर सैंतीस मिनट लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट के बीच में होलिका दहन की अग्नि के, जहां होलिका दहन हो रही है वहां जाइए। अपने हाथ में गूलर की लकड़ी, श्वेत पुष्प, अक्षत लेकर परिवार सहित होलिका की तीन परिक्रमा करिए और पश्चिम दिशा में खड़े होकर होलिका दहन की अग्नि में ये पूजन सामग्री आप समर्पित कर दीजिए। और होलिका दहन के बाद नारियल से बनी मिठाई को आप लोगों में बांटिएगा, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। नमस्कार। और बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, होलिका दहन के समय खैर और नीम की लकड़ी और लाल या सफेद पुष्प अपने हाथ में लेकर थोड़े से अक्षत ले लीजिए और परिवार के साथ होलिका दहन की अग्नि की तीन परिक्रमा करिए। उत्तर दिशा में खड़े होकर खैर और नीम की लकड़ी, श्वेत पुष्प और ये अक्षत अग्नि को समर्पित कर दीजिएगा। दिशा रहेगी उत्तर दिशा में खड़े होकर। और होलिका दहन के बाद छुआरे युक्त मिष्टान को बांटना आपके लिए बड़ा शुभ और बड़ा ही कल्याणकारी रहेगा। बात बड़ी छोटी सी है, इसलिए इतना दिन पहले बता रहा हूं कि आप इन सब की तैयारी कर लें, आपके सारे दुख मिटेंगे। नमूना और बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों, होलिका दहन के समय पीपल की समिधा, पीले कनेर के पुष्प और अक्षत में हाथ में लेकर परिवार सहित होलिका दहन के समय अग्नि की तीन परिक्रमा करिए और ईशान कोण या पूर्व दिशा में खड़े होकर ये पूजा सामग्री अग्नि में समर्पित कर दीजिए। और होलिका दहन के बाद चने के बेसन से बने मिष्टान लोगों में बांटिएगा, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों, होलिका दहन के समय समी, समी यानी खेजड़ी, राजस्थान में खेजड़ी कहते हैं, हरियाणा में झंडी कहते हैं, शमी, खेजड़ी या झंडी या कपास के दंड की समिता, कपास की लकड़ी या समी की लकड़ी, नीले पुष्प और अक्षत हाथ में लेकर परिवार से सहित होलिका दहन की अग्नि की तीन परिक्रमा करिए और पश्चिम दिशा में खड़े होकर ये इस पूजा सामग्री अग्नि को समर्पित कर दीजिएगा। कष्ट मिटेंगे, परेशानी का निवारण होगा। और होलिका दहन के बाद उड़द से बने मिष्टान लोगों में बांटिए, आपके लिए बड़ा कल्याणकारी रहेगा। नमन। बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, होलिका दहन के समय जामुन की लकड़ी, सात लौंग, नीले पुष्प, थोड़े से अक्षत अपने हाथ में लेकर परिवार सहित होलिका दहन के समय अग्नि की सात परिक्रमा करिए। पश्चिम दिशा में खड़े होकर यह पूजन सामग्री होलिका दहन की अग्नि में समर्पित कर दीजिए। और होलिका दहन के बाद सिंगाड़ा से बने मिष्टान लोगों में बांटिए, कष्ट मिटेंगे और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों, होलिका दहन के समय पीपल की लकड़ी, पीले और सफेद पुष्प और अक्षत हाथ में लेकर परिवार सहित होलिका दहन के समय अग्नि की सात परिक्रमा करिएगा। और नॉर्थ ईस्ट यानी ईशान कोण या फिर उत्तर दिशा में खड़े होकर यह पूजन सामग्री अग्नि में समर्पित कर दीजिएगा। और होलिका दहन के बाद केले, श्रद्धानुसार केले लोगों में बांटिएगा, आपके कष्ट मिटेंगे और आपकी परेशानी का निवारण होगा। तो होलिका दहन के समय किस प्रकार अग्नि का पूजन करें कि आपके कष्ट मिटेंगे, ये मैंने आपको बताया। क्योंकि 499 साल के बाद अद्भुत ग्रह योगायोग, अमर सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग में होली है। ये सात उपाय बदलेंगे आपका भाग्य। अद्भुत है। यदि शत्रु परेशान कर रहा हो, प्रयासों के बावजूद भी शत्रु समस्याओं से छुटकारा नहीं मिल रहा हो, पांच गोमती चक्र होली के दिन उस पर सब पे सिंदूर लगा दीजिए और समस्याओं का ध्यान करते हुए जब होली जल रही हो अपने ऊपर से सात बार उतार कर ये पांचों के पांचों गोमती चक्र होली में समर्पित कर दीजिएगा। विश्वास करिएगा, आपका शत्रु अपनी शत्रुता भुलाकर आपसे मित्रता कर लेगा। ये अद्भुत है और बहुत ही कारागार उपाय है। नमनन। कुछ लोगों ने कहा कि daati maharaj, बीमारी हमारे घर से जा नहीं रही, लाख प्रयासों के बावजूद भी बीमारी घर से नहीं जा रही, बीमारी हमारा पीछा नहीं छोड़ रही। कई बार डॉक्टर को दवा समझ में नहीं आ रही, कई बार बीमारी समझ में नहीं आ रही, क्या करें? तो होलिका दहन के समय चार गोमती चक्र को अगर रोगी के बिस्तर के साथ, जहां जिस पे वो रोगी लेटा हुआ है, पीले कपड़े में बांधकर बांध दिया जाए तो धीरे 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 रोगी को आराम मिलेगा, दवा काम करने लगी, डॉक्टर को बीमारी समझ में आएगी और उसे आराम मिल जाएगा। यह कब करना? जब होली का दहन का समय हो, सुबह यानी रंग वाली होली के दिन ये पीले कपड़े में बंधे हुए गो, चारों गोमती चक्र पीपल के पेड़ के नीचे गड्ढा खोदकर दबा दीजिएगा, सारे कष्ट मिटेगा और परेशानियों का निवारण होगा। नमो नारायण। कुछ लोगों ने कहा साहब हमारे परिवार में हमेशा नकारात्मक ऊर्जा रहती है, पूरा परिवार अशांत है, परिवार के लोग साथ नहीं बैठ पा रहे हैं, क्या करें क्या करें? तो होलिका दहन के समय घर का मुखिया सात गोमती चक्र को सवा मीटर कपड़े में बांधकर अपने पूरे परिवार से सात बार उसार कर, ये अद्भुत है, ये मैंने देखा है, उसार करके होलिका दहन की अग्नि की सात परिक्रमा करें, तत्पश्चात तत्पश्चात ये सवा मीटर कपड़ा जिसमें सात गोमती चक्र बंधे हैं, किसी तालाब या किसी बहते पानी में प्रवाह कर दीजिएगा। ये आपके परिवार के लिए अद्भुत रक्षा कवच है, अद्भुत है ये जो मैं बताने जा रहा हूं। यदि घर में बचत और बरकत नहीं हो रही है, धन नहीं बच रहा है, आप धन को लेकर परेशान है, तो होलिका दहन के समय पीले कपड़े में ग्यारह इंच का पीला कपड़ा लीजिए, उसमें ग्यारह गोमती चक्र को बांध दीजिए और होलिका दहन के समय इस पोटली को हाथ में लेकर होलिका दहन की ग्यारह परिक्रमा करिए। तत्पश्चात ये पोटली आप अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा, अवश्य बरकत होगी और बचत होगी। नमो नारायण। कुछ लोगों ने कहा daati maharaj हम परीक्षा देते हैं, हम प्रतियोगिता देते हैं, मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, लेकिन हमें सफलता नहीं मिलती। तो ध्यान रखिएगा, होलिका दहन के समय नीले कपड़े में तीन गोमती चक्कर बांध लीजिए और जब होलिका दहन का समय हो छह बजकर सैंतीस मिनट लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट के समय, तो इस जो नीले कपड़े में हमने आपने तीन गोमती चक्र बांधे, हाथ में ले लीजिए और होलिका दहन की अग्नि की आप सात परिक्रमा करिए और इस नीले कपड़े की ये को पोटली के रूप, रूप दे दीजिए। गोमती चक्र बांध के उसको पोटली का रूप दे दीजिए और उसे अपनी पूजा घर में रख दीजिए। किसी भी प्रतियोगिता और परीक्षा में जाए उसे जेब में रख के जाए, सफलता जाए मिलेगी। कोई मुकदमा है, कोर्ट कचहरी है तो अपने साथ लेके जाए, विजय आपकी होगी। अद्भुत टोटका जो कभी खाली नहीं गया। नमूना। और कुछ मित्रों ने कहा, daati maharaj नवग्रहों की कृपा कैसे मिले, घर में अशांति, बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही, कुछ न कुछ कुछ न कुछ अरिष्ट लगा रहता है, तो क्या करें? तो होली के दिन, होली का दहन के दिन घर में चौकी पर सफेद कपड़ा बिछा दीजिए, उस पर प्राण प्रतिष्ठित नवग्रह यंत्र रख दीजिए, एक घी और एक तेल का दीपक जला दीजिए। रुद्राक्ष की माला पर, रुद्राक्ष की माला पर लगातार एक माला सत्रह दिन जपे। कैसे भी परेशानी होगी, नक्षत्र गणना होगी तो आपको आराम मिल जाएगा। और मंत्र क्या है? तो ये दुर्गा नवराण मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे। इस मंत्र का जाप करिएगा, नौ के नौ ग्रह आपको अनुकूल फल प्रदान करेंगे। नमो नारायण। कुछ मित्रों ने कहा daati maharaj दरिद्रता हमारा पीछा नहीं छोड़ती, हम क्या करें? यदि लाख प्रयासों के बावजूद भी दरिद्रता आपका पीछा नहीं छोड़ी हो, जी जान लगन से कमाई हुई धनराशि पल भर में समाप्त हो जाती हो, बरकत नहीं हो तो, तो इस समस्या के समाधान के लिए सात कौड़िया, एक लघु शंख, छोटा शंख, आ सात कौड़िया ले लीजिए, एक लघु शंख ले लीजिए और सात मुट्ठी साबुत लाल मसूर की ढेरी बना दीजिए और उसके ऊपर स्थापित कर लीजिए। पूर्व दिशा में मुंह रखकर इस प्रकार बैठ जाइए और अब जल, गंगा जल का छींटा दीजिए, पंचोपचार पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करिए। तत्पश्चात सत्ताईस बार ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र के जाप करें सत्ताईस बार और एक सौ आठ बार मृत्युंजय मंत्र का जाप कर दीजिए। जाप के उपरांत इस समस्त सामग्री को किसी निर्जन स्थान में गड्ढा खोदकर दबा दीजिए, आपकी दरिद्रता आपसे पीछा छोड़ देगी। ये अद्भुत टोटका जो कभी खाली नहीं गया है। ये उपाय होली का दहन के दिन किया जाएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। ये उपाय था किस दिशा में खड़े होकर किन वस्तुओं से पूजन करें, मैंने वो बताया, मुहूर्त बताया। पुनः हृदय से संपूर्ण राष्ट्र को होली के इस महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। विचार मेरे थे, मानो न मानो आपके मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। नमो नारायण। उनतीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा।
पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र पे पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है, क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आपकी सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों।
और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं, मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, SHANI भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि SHANI भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।